Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 2 के क्वेश्चंस को। और यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन कहता है the following table shows the number of students in different clubs in your school. ये जो टेबल दिया हुआ है इसमें डिफरेंट डिफरेंट क्लब्स के नेम यहाँ पे दिए हुए हैं और कितने स्टूडेंट्स हैं कौन से क्लब में ये हमको यहाँ पे दे दिया गया है। अब यहाँ पे क्वेश्चन कहता है prepare a bar graph using the scale. हमको ये जो डेटा दिया हुआ है इसका यूज करके क्या बनाना है, एक बार ग्राफ बनाना है। और यहाँ पे कहता है unit length equal to 20 students. जो यूनिट लेंथ हम लेंगे वो कितना लेंगे, 20 स्टूडेंट्स लेना है। ओके, तो आइए हम प्रिपेयर करते हैं। और इसके लिए हम लोगों को क्या लेना पड़ेगा ना, तो ग्राफ पेपर लेना पड़ेगा। तो आइए हम ग्राफ पेपर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, ओके, ये मैंने एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लिया है। और यहाँ पे टॉप पे हम एरो का साइन लगाएंगे, यहाँ पे हमारा एरो का साइन रहेगा, ठीक है। ये आप देखिए, आप क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो ग्राफ पेपर पे ना सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, और ये लाइन अपना 10 टू 12 सेंटीमीटर लेंथ का हो सकता है, है ना। हम लोग बाद में फिर इसको एडजस्ट कर लेंगे। ओके, छोटा बड़ा हम लोग कर सकते हैं। तो चलिए ये हमने लाइन ड्रॉ कर लिया और फिर एक यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन भी हम लोग को ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ये देखिए मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, राइट। चलिए यहाँ पे कर लेता हूँ। ओके, अभी ये हॉरिजॉन्टल लाइन हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए मैंने कर लिया। अब हमको क्या करना पड़ेगा ना, ये जो हमारे टू लाइन्स है ना, इसमें हमको यहाँ पे मार्किंग करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे एरो मार्क कर दीजिए टॉप पे, ओके, और इधर भी आप एरो मार्क कर लीजिए, राइट। तो लाइन ड्रॉ करने के बाद हम लोग यहाँ पे एक तरफ लिखने वाले हैं क्लब्स, ठीक है, और दूसरी तरफ हम लोग लिखेंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, राइट। ये नोट कर लिए। अब देखिए यहाँ पे हम जो लेंगे वो डिफरेंस लेंगे 20 का, क्योंकि ये जो हमारा एक लेंथ है ना, ये हमारा कहलाता है यूनिट लेंथ। और यहाँ पे क्वेश्चन में कह दिया है कि जो यूनिट लेंथ होगा वो हमारा कितना होना चाहिए, 20 का होना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे 20 का, आ, लेते चलेंगे डिफरेंस। तो पहले 0 से 20 लिए, अब हम क्या करेंगे यहाँ पे लिखने वाले हैं 40, ठीक है, 20 का डिफरेंस होगा। फिर हम यहाँ पे लिखेंगे 60, फिर हम आगे लिखेंगे 80, फिर हमारे ये पास होगा 100, ओके, और ये हो जाता है 120, फिर 140, फिर 160 और 180 यहाँ तक लेंगे, क्योंकि मैक्सिमम हमारा जो वैल्यू है 180 तक ही है, आगे लिखने की आवश्यकता नहीं है हमको, ठीक है। ये देख लिए। चलिए अब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, अब हम लोग यहाँ पे स्केल लेंगे, ठीक है, और ये चेक करेंगे जो पहला क्लब है हमारा मैथमेटिक्स क्लब, उसमें कितने स्टूडेंट्स हैं। तो उसमें 150 स्टूडेंट्स हैं। तो ये देखिए हमारे पास ये मार्किंग किया हुआ, यहाँ पे 140 और यहाँ पे 160, तो इसके बीच में हमारा 150 होने वाला है। तो यहाँ पे हम एक बार ड्रॉ करेंगे, ये देखिए हम बार ड्रॉ कर लेते हैं।
यहाँ से हमारा ये हॉरिजॉन्टल बार होगा, ठीक है, हॉरिजॉन्टल बार होगा। हमको कितना लेना है, 150 लेना है, तो यहाँ 150 तक हम ले लेते हैं। ये देखिए, ठीक है, ये हमारा कितना हो जाएगा ना, 150। आप देखिए मैच करके यहाँ से आपको 150 मैच करेगा। ओके, 150 मैच कर गया है। तो यहाँ पे हम क्या नोट कर देंगे, मैथमेटिक्स क्लब, राइट, ये हमारा है मैथमेटिक्स क्लब। चलिए ये हमने क्या नोट कर लिया, मैथमेटिक्स क्लब। और आप चाहे तो यहाँ पे इसका मार्किंग भी कर सकते हैं, डिज़ाइन भी बना सकते हैं इस तरह से, ठीक है। ये हम बना देते हैं ताकि इसका लुक थोड़ा अच्छा हो जाए, अच्छा देखने में लगे। ओके, ये देखिए हम इस तरह से ले लेते हैं। ये डिज़ाइन आपके ऊपर है कि आप किस तरह का डिज़ाइन बनाना चाहते हैं। ओके, तो ये मैथमेटिक्स क्लब हमारा हो गया। दूसरा हमारे पास जो है वो लैंग्वेज क्लब है, उसमें कितने स्टूडेंट हैं, 120। तो ये देखिए 120 यहाँ पे है, हम यहाँ तक ड्रॉ करने वाले, यहाँ पे मार्क कर लिए। अब आइए हम अपने लेंगे स्केल और यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। ये देखिए हमने इस तरह से कर लिया। तो यहाँ पे हमारा हो गया लैंग्वेज क्लब, देखिए 120 कर लिए। अब इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा ना, सेकेंड थर्ड जो है साइंस क्लब, उसका चेक करना पड़ेगा। तो साइंस क्लब में कितने, साइंस क्लब में हमारे पास 140 स्टूडेंट, तो 140 हम यहाँ पे लिए। हमारा जो अगला होगा ये यहाँ तक जाएगा, ठीक है, यहाँ पे हम मार्क कर लेते हैं। ओके, अब आइए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, एक बार बना देते हैं। ओके, तो चलिए ये हमने यहाँ पे कर लिया। आ, ये हमारा क्या नाम होगा ना, साइंस क्लब नाम होगा इसका। तो ये कितना हो गया हमारा, 140 हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे ज़्यादा है तो आप इसको क्या कर सकते हैं ना, इसको आप रफ कर दीजिए। ओके, ये कंप्लीट हो गया आपका। चलिए अब यहाँ पे क्या नोट करेंगे आप, साइंस क्लब, ठीक है, यहाँ पे आपको नोट करना है साइंस क्लब, राइट। अब यहाँ पर भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं इस तरह से। ओके, तो आपका जो बार है वो देखने में क्या होगा ना, अच्छा लगेगा, है ना। आप डिज़ाइन अपने इच्छा से बना सकते हैं, जैसा भी डिज़ाइन बनाएंगे वो अच्छा रहेगा। ओके, अब हमारा पास नेक्स्ट हमारे क्या होगा ना, डांस एंड म्यूजिक क्लब। तो जो नेक्स्ट है डांस एंड म्यूजिक क्लब, उसमें कितने स्टूडेंट हैं, 180। तो ये हमारे पास 180 यहाँ पे देखिए, तो अगला जो हम बार बनाएंगे वो 180 तक हमारा जाएगा। तो ये देखिए हम यहाँ पे मार्क कर लिए और फिर से यहाँ पे हम बार ड्रॉ कर देते हैं। तो ये देखिए हमारे पास जितने भी क्लब्स थे सारे क्लब्स में कितने स्टूडेंट्स थे ये हमने लिया यहाँ पे। ओके, और जो हमारा बार है हमने इस तरह से ड्रॉ कर लिया है सारे क्लब्स के लिए। तो ये हमारा कंप्लीट हो जाता है Bar Graph। और चूँकि यहाँ पे जो हमने बार बनाया है हॉरिजॉन्टल बनाया हुआ है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा ना, हॉरिजॉन्टल Bar Graph कहलाएगा। आप चाहे तो वर्टिकल Bar Graph भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग वर्टिकल Bar Graph ड्रॉ करते हैं।
तो देखिए हमारे पास सेकेंड नंबर क्वेश्चन कहता है the following table shows the circulation of newspapers in six languages. Okay, prepare a bar graph with a suitable scale. तो यहाँ पे एक तरफ दिए हुए हैं लैंग्वेज, है ना। लैंग्वेज में कौन कौन है, English, Hindi, Punjabi, Tamil, Urdu, Bengali. Okay, number of newspapers, कितने कितने न्यूज़पेपर्स ये सर्कुलेट हो रहे हैं ये दिया हुआ है। आइए हम इसका Bar Graph prepare करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ग्राफ बनाने के लिए हम लोग फिर से यहाँ पे क्या करते हैं ना, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ये हमारा वर्टिकल है, और दूसरा लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, एक तरफ हम लोग यहाँ पे लिखेंगे लैंग्वेजेस और दूसरे तरफ हम लोग लिखेंगे नंबर ऑफ न्यूज़पेपर्स, ये नोट कर लिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए हमारे पास जो यूनिट लेंथ होगा, यानी कि ये जो हमारा एक लेंथ है ना, ये हमारा यूनिट लेंथ कहलाता है, ठीक है। जो हमारा एक पार्ट आप देख रहे हैं छोटा सा पोर्शन, ये हमारा क्या कहलाता है, यूनिट लेंथ। तो ये यूनिट लेंथ कितना हमारा होगा, यहाँ पे हम 200 लेके चलेंगे। ओके, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सबसे कम जो है वो 200 है और मैक्सिमम हमारा चला जाता है 1600। तो इसलिए हमको यहाँ पे 200 लेके चलना पड़ेगा ताकि हमारे पास जो यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू है वो हमारा यहाँ पे आ जाए। ओके, तो 200, 400, 600, फिर हमारे पास 800, फिर इस तरह से 1000, फिर यहाँ पे 1200 और 1400 और 1600, ये हमारा हो गया मैक्सिमम वैल्यू। ओके, अब हमको लेने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए हम यहाँ पे पहले बार बनाएंगे किसका, सब्जेक्ट हमारा जो है यानी कि लैंग्वेज है इंग्लिश, है ना। तो इंग्लिश लैंग्वेज में कितने न्यूज़पेपर्स आ रहे हैं, यहाँ पे देखिए हमारे पास दिया हुआ है 1400, तो यहाँ पे हम लोग मार्क कर लिए। ओके, और यहाँ तक हमको क्या करना है ना, बना देना है हाइट किसका, बार का। तो ये हम यहाँ पे बना लिए, ये देखिए। ओके, इसके बाद थोड़ा बहुत हम इसको फिर से यहाँ पे डिजाइन कर देंगे, ठीक है, ताकि इसका अट्रैक्टिव लुक हो जाए। ओके, आप समझ रहे हैं। और यहाँ पे हम लोग क्या लिखने वाले हैं, हम लोग लिख देते हैं इंग्लिश। तो चलिए हम यहाँ पे लिखेंगे इंग्लिश, ये हमने यहाँ पे नोट कर दिया इंग्लिश। ओके, अभी हमारा ये फर्स्ट बार बन गया और दूसरा हम किसका बनाएंगे, हिंदी का। तो हिंदी में कितना है, 1600, तो ये हमारा है 1600, हम यहाँ तक जाएंगे, राइट। और हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि हम एक पोर्शन को छोड़ देंगे। ये हमारा पहला Bar Graph जब पहला बार बन गया तो दूसरा हम यहाँ पे छोड़ देंगे, इसके बाद हम अगला नेक्स्ट बनाएंगे, ठीक है। अगर दोनों को आप यहाँ पे, आ, दोनों को आप यहाँ पे क्लोज कर दीजिएगा ना, तो वो Bar Graph नहीं होगा, वो हिस्टोग्राम हो जाएगा, ठीक है। तो हिस्टोग्राम हमको यहाँ पे नहीं बनाना है, हमको यहाँ पे Bar Graph बनाना है, इसलिए हम यहाँ पे गैप रखेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए यहाँ पे हमारा जो है क्या नाम नोट करना पड़ेगा, हिंदी। हम लोग यहाँ पे हिंदी नोट कर देते हैं। ओके, ये हमने क्या कर दिया, हिंदी नोट कर दिया।
अब थोड़ा सा आप इसको फिर से यहाँ पे अट्रैक्टिव लुक दे सकते हैं, है ना। आप चाहें तो इसका जो बार है आप इसको अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें कलर भी फिल कर सकते हैं, अलग-अलग जो कलर है डिफरेंट डिफरेंट आप कलर यहाँ पे फिल कर सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं, उससे अट्रैक्टिव लुक आ जाएगा आपका बार का। और इस तरह से ये हमारा पंजाबी हो गया। फिर हमारे पास आता है तमिल, तो हम यहाँ पे नोट कर देते हैं तमिल। ओके, फिर आगे हमारे पास उर्दू, तो हम यहाँ पे उर्दू को हम यहाँ पे, अ, ग्राफ के बार के ऊपर नोट कर दिए और बंगाली हम यहाँ पे नोट कर देते हैं। ओके, तो इस तरह से हमारा ये बन गया है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मतलब जितने बार थे सबको मैंने अट्रैक्टिव लुक दे दिया, अच्छा से कर दिए। ओके, और ये हमारा क्वेश्चन जो था सेकंड ये कंप्लीट हो गया। जितने भी लैंग्वेजेस थे, है ना, डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस के कितने न्यूज़पेपर्स थे, इसके लिए इसको रिप्रेजेंट करने का हमने यहाँ पे एक ग्राफ बना लिया है। और ये हमारा क्या है, बार ग्राफ। और ये वर्टिकल है, चूँकि यहाँ पे जो बार है वो हमारा वर्टिकल है। अभी जो क्वेश्चन नंबर वन था उसमें हमारा क्या था ना, हॉरिजॉन्टल बार था। तो आप दोनों तरह से बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा आपको अच्छा लगता है। ओके, चलिए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जो कि है क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारे पास है, इसको सॉल्व करते हैं। कहता है प्रिपेयर ये bar graph for the information of the number of members in different families of a locality. ये डिफरेंट फैमिलीज दिए हुए हैं और यहाँ पे जो ट्वेंटी फैमिलीज ऐसे हैं जिसमें कितने मेंबर्स हैं, तो केवल वन मेंबर है। और हंड्रेड फैमिलीज ऐसे हैं जिसमें से टू मेंबर्स हैं। वन ट्वेंटी फैमिलीज ऐसे हैं जिसमें थ्री मेंबर्स हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं नंबर ऑफ फैमिलीज दिए हुए और उसमें कितने मेंबर्स हैं वो हमको यहाँ पे दिए गए हैं। हमको क्या करना है, इसको एक बार ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करना है। तो आइए हम, अ, इसका एक बार ग्राफ ड्रॉ करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे नोट करते हैं एक तरफ नंबर ऑफ मेंबर्स और दूसरे तरफ हम लोग नोट कर लेते हैं नंबर ऑफ फैमिलीज। ओके, तो नंबर ऑफ फैमिलीज़ में हमको यहाँ पे यूनिट लेंथ सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो यूनिट लेंथ तो क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, तो यहाँ पे जो हमारा एक लेंथ होगा वो कितना होगा, ये हमारा कहलाता है यूनिट लेंथ। तो यहाँ पे हम टेन का डिफरेंस ले लेते हैं। डिफरेंस हम कितना का ले रहे हैं, टेन का। तो टेन हमारा यूनिट लेंथ कहलाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, इस तरह से हम नोट कर लेते हैं। तो ये मैंने नोट कर लिया है। ओके, अब देखिए इधर हमको क्या लेना है, नंबर ऑफ मेंबर्स। तो पहले हमारा स्टार्ट होगा नंबर ऑफ मेंबर्स वन, है ना, वैसा फैमिली जिसमें केवल एक ही मेंबर है। और इसमें से कितने फैमिलीज हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको ट्वेंटी फैमिलीज दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे ट्वेंटी पे मार्क कर लिए। अब हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे बार ड्रॉ कर देते हैं। ओके, इस तरह से हम यहाँ पे एक बार ड्रॉ कर लिए, राइट। चलिए, तो ये मैंने डिज़ाइन यहाँ पे बना लिया। अब यहाँ पे कितना है ना, ट्वेंटी है। ओके, और यहाँ पे हम लोग नोट कर देंगे नंबर ऑफ़ मेंबर। चलिए यहाँ पे हम नोट कर लेते हैं कितना हमारा मेंबर है, तो इसको हम यहाँ पे नोट कर देते हैं नंबर ऑफ़ मेंबर। तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ मेंबर कितना है, वन है, है ना, एक ही मेंबर है फैमिली में। और इस तरह के कितने फैमिली हैं, ट्वेंटी फैमिलीज है। तो ये हमारा हो गया पहला। अब दूसरा हम यहाँ पे नोट करेंगे वैसे जिसमें कि टू मेंबर्स हैं, है ना। तो टू मेंबर्स वाले कितने फैमिली हैं, हंड्रेड फैमिलीज है। तो हम यहाँ पे हंड्रेड पे मार्क कर लेते हैं। ये देखिए हमारा ये रहा हंड्रेड, ओके, यानी यहाँ तक हमको ड्रॉ करना है बार। तो आइए हम ड्रॉ कर देते हैं, हंड्रेड तक हमको लेके जाना है, ओके। ये देखिए ये ड्रॉ हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, नोट कर देते हैं नंबर ऑफ मेंबर। तो ये हमारा हो जाता है नंबर ऑफ मेंबर्स, कितने हैं यहाँ पे, तो टू मेंबर्स है, ठीक है। चलिए आगे हमारे पास जो आएगा थ्री मेंबर्स वाले फैमिली, वो कितने हैं, थ्री मेंबर्स वाले फैमिली, तो वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी तक हमको लेके जाना है, तो यहाँ पे हम लोग थ्री नोट करते हैं और ये हमारा है वन ट्वेंटी, यहाँ तक हमको लेके जाना पड़ेगा, ओके। तो आइए हम लोग इसको ड्रॉ करते हैं। तो ये मैंने ड्रॉ कर लिया, ओके, और यहाँ पे लिख दिया नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं, थ्री मेंबर्स, और थ्री मेंबर्स के कितने हैं, तो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फैमिलीज है। तो इस तरह से हमारा बार ग्राफ यहाँ पे बन रहा है, ओके। अब चलिए हम और भी जो मेंबर्स हैं आ, उसको भी हम बार ग्राफ के रूप में यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं। तो ये देखिए हमारा कंप्लीट हो जाता है यहाँ पे बार ग्राफ, है ना। जितने भी नंबर ऑफ़ मेंबर्स थे सब हमने यहाँ पे डिनोट कर दिया है, और नंबर ऑफ़ फैमिलीज़ कितने थे ये हमने सब कुछ यहाँ पे दिखा दिया। तो बस इस तरह से आपको यहाँ पे ड्रॉ कर लेना है और बड़ा ही ईजिली आप, आप यहाँ पे कर सकते हैं, okay. So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.